गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कल से ट्रिपल सी एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, जिनका भी अक्टूबर में एग्जाम होने वाला है। तो 4 अक्टूबर से ट्रिपल सी के एग्जाम स्टार्ट होंगे और ये 12 अक्टूबर तक होने वाले हैं। तो जिनका भी इस महीने एग्जाम है, आप सभी को मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट. और अगर आपने बिल्कुल भी तैयारी अभी तक नहीं की है तो मैंने एक वीडियो अपलोड किया है जिसमें 1000 क्वेश्चन है। प्लीज़ आप एग्जाम से पहले कम से कम इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। बहुत अच्छी तरीके से हर एक क्वेश्चन को हमने एक्सप्लेन किया है इसके अंदर। ये लगभग 9 घंटे का वीडियो है, तो आप एग्जाम से पहले कम से कम इस वीडियो को आप जरूर कवर कीजिए, आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। अगर आप पहली बार हमारे साथ जुड़े हैं तो आप सभी की जानकारी के लिए बता दें, आप सुबह 7 बजे इस ट्रिपल सी रिवीजन क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ एक और हमारी क्लास होती है शाम को 8 बजे ट्रिपल सी प्रैक्टिस क्लास। तो जिनका भी आने वाले दिनों में एग्जाम है, आप इन दोनों क्लासेस को रेगुलर ज्वाइन करते रहिए। और ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मेगा टेस्ट हमने स्टार्ट किया था GyanXp Mobile App पे। अगर आपने अभी तक नहीं दिया है तो प्लीज़ आप इसको जरूर दीजिएगा, काफ़ी यूनिक क्वेश्चन हमने रखे हैं। तो एग्जाम से पहले आप इसको एक बार ज़रूर कंप्लीट कीजिए। चलिए आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में सेम टू सेम इसी वैल्यू के साथ में एग्जाम में पूछा जा चुका है। यहाँ पे क्वासेंट फंक्शन के बारे में पूछा गया। अगर हम कैल्क में ये फंक्शन अप्लाई करते हैं क्वासेंट फंक्शन, और यहाँ पे फाइव कॉमा टू इनपुट करते हैं तो इसका मान या वैल्यू क्या होगी। तो क्वासेंट फंक्शन क्या करता है इसको आप पहले समझ लीजिए। जैसे आप 7 को 2 से डिवाइड करते हैं, देन क्या आता है आउटपुट 3.5। बट अगर आपने यहाँ पे कहीं क्वासेंट फंक्शन को अप्लाई किया है तो उस केस में क्या होगा, इसका रिजल्ट आएगा 3, क्योंकि ये सिर्फ इंटीजर वैल्यू देता है। अगर हम प्रोग्रामिंग की भाषा में बात करें तो इंटीजर और फ्लोट, फ्लोट एक ऐसी वैल्यू होती है जिसमें फ्रैक्शनल वैल्यूज होती हैं, जैसे 3.5 या 3.9 या फिर 98.37। ये क्या है, फ्रैक्शनल वैल्यू। इसको हम प्रोग्रामिंग की भाषा में फ्लोट वैल्यू बोलते हैं। और इंटीजर जैसे 3, 4, 5, ये जो कंप्लीट नंबर्स होते हैं इनको हम इंटीजर वैल्यू बोलते हैं। तो क्वासेंट फंक्शन क्या करता है, आपको एक इंटीजर वैल्यू देता है। जैसे आप 7 को 2 से डिवाइड करते हैं तो इसमें फ्रैक्शनल वैल्यू हो जाएगी 3.5। बट अगर आपने क्वासेंट यहाँ पे लगा रखा है तो आपको आउटपुट क्या मिलेगा, सिर्फ 3 मिलेगा। पॉइंट के बाद वाली वैल्यूज को ये इग्नोर कर देता है या हटा देता है। तो अगर आप 5 को 2 से डिवाइड करते हैं और यहाँ पे आपने क्वासेंट फंक्शन अप्लाई किया तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, आपको 2 मिलेगा। क्योंकि इसका राइट आंसर क्या होगा, जैसे हम 5 को 2 से डिवाइड करते हैं तो आपको क्या मिलता है 2.5। बट अगर आपने क्वासेंट अप्लाई किया तो ये 0.5 यहाँ से हटा दिया जाएगा, सिर्फ आपको इंटीजर पार्ट मिलेगा, मीन्स 2। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हालांकि क्वेश्चन को सेम टू सेम इन्हीं वैल्यूज के साथ में कई बार पूछा गया, बट आने वाले दिनों में हो सकता है यहाँ पे कोई डिफरेंट वैल्यू भी दी जा सकती है। तो आपको पता होना चाहिए क्वासेंट फंक्शन किस तरह से काम करता है। कौन सी परत डेटा का इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन करती है, ये ओएसआई मॉडल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। ओएसआई मॉडल में कितनी लेयर्स होती हैं, 7। कौन कौन सी लेयर्स होती हैं मैंने बहुत बार बताया है।
आप पिछली दो तीन क्लासेस देख लीजिए, इस बारे में कहीं ना कहीं आपको डिटेल में चीज़ें मिल जाएंगी। कौन सी परत डेटा का इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन करती है, कौन सी ऐसी लेयर होती है ओएसआई मॉडल में? तो इसको बोलते हैं प्रेजेंटेशन लेयर। डेटा का इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन किस लेयर पे होता है? ओएसआई मॉडल की प्रेजेंटेशन लेयर पे। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है जो कि इसी से रिलेटेड है, बिट्स की संख्या को कम करने के लिए कौन सी परत डेटा संपीड़न मींस कंप्रेशन करती है? बिट्स की संख्या को कम करने के लिए कौन सी परत डेटा संपीड़न का उपयोग करती है? मींस डेटा कंप्रेशन किस लेयर पे होता है, इस तरह से भी इस क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। तो same layer option C presentation layer हो जाएगा। प्रेजेंटेशन लेयर में इंक्रिप्शन, डिक्रिप्शन और कंप्रेशन ये तीन प्रोसेस होते हैं। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कैश मेमोरी स्टोरेज मेमोरी है। कैश मेमोरी स्टोरेज मेमोरी है। स्टोरेज मेमोरी हम उसको मानते हैं जिसमें हम डेटा स्टोर करने के बाद फ्यूचर में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कैश मेमोरी एक वोलाटाइल मेमोरी होती है, इसमें पावर ऑफ होने के बाद डेटा अवेलेबल नहीं होता है, तो हम इसको स्टोरेज के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी फॉल्स, ये एक स्टोरेज मेमोरी नहीं है। नोटिफिकेशन एरिया टास्क बार पर कहाँ दिखाई देता है? अगर आप अपने डेस्कटॉप को ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखिए सबसे नीचे क्या दिया रहता है, टास्क बार। यहाँ पे आपको स्टार्ट मेन्यू मिलता है, इस जगह पे आपको स्टार्ट मेन्यू मिलता है और इस जगह पे आपको डेट एंड टाइम दिखाई पड़ता है। जहाँ पे आपको डेट एंड टाइम दिखता है वो कौन सा एरिया होता है, इसको बोलते हैं नोटिफिकेशन एरिया। तो पूछा गया है नोटिफिकेशन एरिया टास्क बार पर कहाँ पर दिखाई देता है, तो ये कहाँ पर दिखाई देता है? राइट साइड, टास्क बार की राइट हैंड साइड में आपको दिखाई देता है, मीन्स दाएं तरफ। यहां से एक और क्वेश्चन बनता है, टास्क बार पर टाइम कहां पर दिखाई देता है, टाइम और डेट कहां पर दिखाई देता है? तो इसको बोलते हैं नोटिफिकेशन एरिया, जहां पे आपको डेट और टाइम दिखाई पड़ता है। यूसी ब्राउजर यूसी वेब द्वारा विकसित एक वेब ब्राउजर है जो अलीबाबा ग्रुप की सहायक कंपनी है। सेम टू सेम ये क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में इसी तरह से पूछा गया था। यूसी ब्राउजर के बारे में आप सभी जानते होंगे, बहुत ही पॉपुलर रहा है, हालांकि इस समय इंडिया में अवेलेबल नहीं है। यूसी ब्राउजर यूसी वेब द्वारा विकसित एक वेब ब्राउजर है जो कि अलीबाबा ग्रुप की सहायक कंपनी बिल्कुल सही स्टेटमेंट लिखा गया ऑप्शन ए। और अलीबाबा के संस्थापक कौन है? जैक मा। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, संचार के उद्देश्य से कंप्यूटर में क्या प्रयोग होता है? संचार के उद्देश्य से कंप्यूटर में क्या प्रयोग होता है? हब, स्विच, मॉडम या फिर bridge. Option C right answer हो जाएगा, मॉडम का इस्तेमाल किया जाता है। मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन का काम करता है modem. Option C right answer हो जाएगा। वेबसाइट को यूनिक कौन बनाता है? वेबसाइट को यूनिक कौन बनाता है या वेबसाइट को सबसे अलग कौन बनाता है? इस तरह से भी इस क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। IP, home page, domain name या फिर all of the above, means उपरोक्त सभी। तो किसी भी वेबसाइट को यूनिक कौन बनाता है? उसका domain name. Option C right answer हो जाएगा। जैसे gyanxp dot com, Google dot com, Yahoo dot com, ये क्या होते हैं? डोमेन नेम, जो हर एक वेबसाइट के एक यूनिक नेम होते हैं और ये हर एक वेबसाइट को यूनिक बनाते हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा डोमेन नेम। यदि हम टेम्पलेट का उपयोग किसी दूसरे स्थान पर करना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं? आपने जैसे लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस के अंदर कोई टेम्पलेट क्रिएट की और इसी सेम टेम्पलेट को आप किसी दूसरी सिस्टम पे या फिर दूसरे प्रेजेंटेशन में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस कैसे कर सकते हैं? तो आप क्या करेंगे? यदि हम टेम्पलेट का उपयोग किसी दूसरे स्थान पर करना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं? टेम्पलेट को इंपोर्ट कर देते हैं। उस, उस इंपोर्टेड टेम्पलेट को हम दूसरी जगह जाके एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, import. Primary memory में सेकेंडरी मेमोरी की तुलना में ज़्यादा स्टोरेज क्षमता होती है। प्राइमरी मेमोरी में सेकेंडरी मेमोरी की तुलना में ज़्यादा स्टोरेज क्षमता होती है। तो प्राइमरी मेमोरी में क्या आता है? जैसे कि रैम या फिर रोम, ये आते हैं प्राइमरी मेमोरी में। सेकेंडरी में क्या आता है? जैसे कि हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क को शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं एच डी डी और इसका फुल फॉर्म होता है hard disk drive. C D या फिर डी वी डी, ये सभी क्या हैं? या पेन ड्राइव, तो ये सभी क्या हैं? सेकेंडरी मेमोरी में आते हैं। इनको हम ऑक्सिलरी मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। बट रैम एंड रोम किस में आते हैं? प्राइमरी मेमोरी में। यहाँ पूछा गया है प्राइमरी मेमोरी में सेकेंडरी स्टोरेज की तुलना में ज़्यादा स्टोरेज क्षमता होती है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। ज़्यादा स्टोरेज क्षमता किस में होती है? सेकेंडरी मेमोरी में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
अगला जो कि इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और यहाँ से और भी कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं, जैसे लिखा गया है 143 आईपी एड्रेस किस आईपी क्लास का है या किस आईपी क्लास से संबंधित है। तो आईपी एड्रेस कैसे लिखते हैं, जैसे 143.162.8.9 ऐसे आईपी एड्रेस को लिखा जाता है और किसी भी आईपी एड्रेस में कितने भाग होते हैं ये भी पूछा जाता है। तो यहाँ पे देखिए डॉट लगा हुआ है, यहाँ पे डॉट लगा हुआ है, यहाँ पे डॉट लगा है, तो कितने भाग हैं, एक, दूसरा भाग ये हो जाएगा, तीसरा भाग ये हो जाएगा और चौथा भाग ये हो जाएगा। तो इसमें चार भाग होते हैं। ये IPv4 की बात की जा रही, IPv4 जो होता है उसमें कितने पार्ट्स होते हैं, मीन्स कितने भाग होते हैं, चार भाग होते हैं। कितने बिट का होता है, तो ये 32 बिट्स का होता है, 32 बिट्स का होता है। और अगर हम चार भाग को डिवाइड करें तो कितने कितने बिट के होंगे, तो ये हर एक भाग इसका 8 बिट का होता है, 8 8 बिट का हर एक पार्ट होता है। यहाँ से एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनता है, जैसे क्लास के बारे में इसमें पूछा है कि किस क्लास से संबंधित है, तो आप कैसे पहचानेंगे कौन सा आईपी किस क्लास से संबंधित है। जैसे यहाँ पे लिखा गया 143.162.8.9 और पूछा जाता है कि ये किस क्लास का आईपी, तो आप कैसे पहनाए पहचानेंगे। इसका जो सबसे पहला पार्ट होता है इसी से हम आईपी के क्लास का पता लगाते हैं। कितने प्रकार के आईपी होते हैं, क्लास ए में डिवाइड किया गया है, बी होता है, सी होता है, डी होता है और क्लास ई होता है। इन सभी की एक रेंज होती है। हर एक रेंज के बारे में याद रखिएगा, किसी भी क्लास के बारे में पूछा जा सकता है। जैसे क्लास ए जो होता है वो वन से स्टार्ट होता है और 127 तक जाता है। क्लास बी है ये 128 से स्टार्ट होता है और ये 191 तक इसकी रेंज होती है, अपर रेंज 191 है। और क्लास सी स्टार्ट होता है 192 से, डॉट अगर हम इसकी अपर रेंज बात करें तो 223 तक होता है। इसी तरह से क्लास डी की बात करें तो 224 से स्टार्ट होगा, इसकी अपर रेंज होती है 239। और जो क्लास ई होता है ये 240 से स्टार्ट होता है, इसकी अपर रेंज होती है 255। तो आप यहाँ से देखिए ये किस में आएगा, 143 किस में आता है, किस में बिलोंग करेगा, जल्दी से बताइए। 143 कहीं इसके बीच में आएगा, 128 और 191 के बीच में, तो किस क्लास का आईपी हो जाएगा, क्लास बी का। मीन्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। चलिए एक और एग्जांपल आपको देखते हैं, आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइए। 192.168.9.1 ये किस क्लास का आईपी है, आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। 169.8.8.1 ये किस क्लास का आईपी, इन दोनों के आंसर आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइए। इस तरह से कई बार एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ऐसे ही कोई आईपी दे दिया जाएगा, जैसे यहाँ पे 143 दिया गया, सिर्फ 143 लिखा गया, पूछा गया किस क्लास का आईपी है, किससे संबंधित है, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो आप इन दोनों के राइट आंसर्स क्या हैं कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कैंसिल और एंटर बटन फॉर्मूला बार पर दिखाई देते हैं।
कैंसिल और एंटर बटन फॉर्मूला बार पर दिखाई देते हैं। तो अगर आप कैल्क का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे एक फॉर्मूला बार होता है जहाँ पे आप फॉर्मूला लिखते हैं, जैसे सम समथिंग, यहाँ पे ए वन कॉलन ए सिक्स, आपने ये फॉर्मूला लिखा। जैसे आप यहाँ पे कुछ टाइप करते हैं तो यहाँ पे कैंसिल, एक्सेप्ट और कैंसिल का एक ऑप्शन आ जाता है। आप चाहें तो इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं, जैसे एक्सेप्ट करेंगे तो अप्लाई हो जाएगा, और जैसे आप इंटर की हिट करेंगे सेम बात होती है। चाहे तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं या फिर आप कीबोर्ड पे इंटर की हिट कर सकते हैं। और अगर आप कैंसिल पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो कैंसिल और एंटर बटन फॉर्मूला बार पर दिखाई देते हैं। कहाँ पर दिखाई देते हैं? ये फॉर्मूला बार के लेफ्ट में दिखाई देते हैं, यहाँ पे आपको मिलेंगे। और इसके नेक्स्ट नेक्स्ट में यहाँ पे होता है नेम बॉक्स, जहाँ पे जिस सेलेक्ट किए गए सेल का एड्रेस दिखाई देता है, जैसे ए सेवन, मान लीजिए ए सेवन ये सेल है और इसका एड्रेस आपको यहाँ पे नेम बॉक्स पे दिखाई देगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिल्कुल सही। ये दोनों ऑप्शन आपको वहाँ पे फॉर्मूला बार पर दिखाई देते हैं। वीडियो फाइल ईमेल के साथ अटैच नहीं की जा सकती। वीडियो फाइल ईमेल के साथ में अटैच नहीं की जा सकती। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। इसमें आप वीडियो फाइल भी भेज सकते हैं, बट यहाँ पे एक कंडीशन है, उस फाइल का साइज 25 MB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ईमेल के माध्यम से भेजे जाने वाली अटैचमेंट फाइल का मैक्सिमम साइज कितना हो सकता है, 25 MB। इससे ज़्यादा की फाइल को हम ईमेल के माध्यम से अटैच करके सेंड नहीं कर सकते। यहाँ पे E X C, E X E file को मीन्स एग्जीक्यूटेबल फाइल को ईमेल के माध्यम से नहीं भेजा जा सकता है, जबकि वीडियो, ऑडियो या फिर टेक्स्ट या पीडीएफ किसी भी प्रकार की फाइल को आप ईमेल के साथ में अटैच करके सेंड कर सकते हैं। F2 file या फोल्डर को रीनेम करने की शॉर्टकट की है। जैसे मान लीजिए आपके डेस्कटॉप पे या कहीं किसी फाइल में कोई फोल्डर है, यहाँ पे कुछ नाम लिखा गया है ABC, आप इसको एडिट करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, सिंपल एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए ताकि ये फोल्डर सेलेक्ट हो जाए, और इसके बाद F2 function की प्रेस करते हैं और ये एडिट मोड पे आ जाएगा, और यहाँ पे आप इसका ABCD के जगह कुछ भी नाम रख सकते हैं। तो F2 file या फोल्डर को रीनेम करने की शॉर्टकट की है, तो बिल्कुल सही इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ट्रू। अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड में फिजिकल एड्रेस के रूप में जाना जाता है। किसको फिजिकल एड्रेस के रूप में जाना जाता है? नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, जिसको बोलते हैं NIC, network interface card में फिजिकल एड्रेस के रूप में क्या स्टोर होता है? MAC address. ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मैक एड्रेस। OSI एक नेटवर्क मॉडल है जो दो कंप्यूटर के बीच डेटा सेंड और रिसीव करने की अनुमति देता है। OSI एक नेटवर्क मॉडल है जो दो कंप्यूटरों के बीच डेटा सेंड और रिसीव करने की अनुमति देता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट लिखा गया, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
एक कंप्यूटर से दूसरी जगह के कंप्यूटर को कंट्रोल करना कहलाता है। एक कंप्यूटर से दूसरे कम, दूसरी जगह के कंप्यूटर को कंट्रोल करना क्या कहलाता है? Remote access, means option B इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ओएसआई मॉडल लेयर किससे बनी होती हैं? जैसे मैंने बताया ओएसआई मॉडल में सेवन लेयर्स होती हैं, सभी के नाम भी मैंने बताए थे पिछली क्लास में। तो ये किससे बनी होती हैं? जो ओएसआई मॉडल की लेयर्स होती हैं वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों से मिलकर बनी होती हैं। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। ये हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों से मिलकर बनी होती हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी कंप्यूटर के आईपी एड्रेस को बदला नहीं जा सकता है। किसी कंप्यूटर के आईपी एड्रेस को बदला नहीं जा सकता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। आप आईपी एड्रेस को बदल सकते हैं। ओके, आईपी एड्रेस क्या होता है? हमारे सिस्टम का एक लॉजिकल एड्रेस होता है, जबकि मैक एड्रेस हमारे सिस्टम का एक फिजिकल एड्रेस है। मैक एड्रेस को बदला नहीं जा सकता, जबकि आईपी एड्रेस को बदला जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोसेसिंग प्रक्रिया में लगा प्रति यूनिट समय कहलाता है। किसी भी प्रोग्राम की प्रोसेसिंग में लगा प्रति यूनिट समय क्या कहलाता है? तो इसको बोलते हैं throughput. Option B right answer हो जाएगा। क्या बोलते हैं? थ्रूपुट के नाम से जानते हैं। प्रोसेसिंग प्रक्रिया में लगा प्रति यूनिट समय क्या कहलाता है? थ्रूपुट के नाम से जानते हैं। ओके, तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। आप सभी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आज की क्लास में आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं। अगर आप ट्रिपल सी की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी GyanXp मोबाइल ऐप पे ट्रिपल सी का कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिस सेट्स भी अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर अगर आप ट्रिपल सी के बाद ओ लेवल की तैयारी करना चाहते हैं तो यहाँ पे ओ लेवल का न्यू सिलेबस प्रोवाइड कर दिया गया, पूरा कंप्लीट डिटेल वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे, ई बुक्स हैं, मॉडल पेपर्स हैं, कंप्लीट कोर्स यहाँ पे मिलेगा आपको। तो आप घर बैठे ट्रिपल सी की तरह से ओ लेवल की भी तैयारी हमारे GyanXp मोबाइल ऐप के माध्यम से कर सकते हैं। और जिनका भी अक्टूबर में एग्जाम है, अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इनमें से किसी भी ई बुक को ले सकते हैं। खासतौर पे आप इन मास्टर प्रैक्टिस सेट को ले सकते हैं, जहां से आप आराम से अपना ट्रिपल सी एग्जाम क्वालिफाई कर पाएंगे। बट आपको थोड़ी सी मेहनत करनी होगी इसके साथ साथ। और अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे जाके जितने भी मॉडल पेपर्स या मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं, प्लीज़ आप इन सभी को एक बार ज़रूर दीजिएगा। कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर लीजिए हमारे इंस्टा पे, हमारा इंस्टा आईडी है GyanXp, आप यहाँ पे हमें ज्वाइन कर लीजिए। सभी लेटेस्ट अपडेट आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। प्लस इस महीने जिनका भी एग्जाम होने वाला है अक्टूबर में, अगर आपको अपने एग्जाम के कुछ भी क्वेश्चंस याद रहते हैं एक दो तीन चार, तो प्लीज़ आप हमें यहाँ पे व्हाट्सएप पे ज़रूर सेंड कीजिएगा। आप सभी के द्वारा भेजे गए क्वेश्चंस को हम जो शाम आठ बजे की क्लास होती है, मीन्स चार अक्टूबर से एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगी, चार अक्टूबर शाम आठ बजे की जो क्लास होगी उसमें आप सभी के द्वारा भेजे गए क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। तो जिनका भी एग्जाम चार अक्टूबर को है या फिर आप आने वाले दिनों में जिनका भी एग्जाम होगा, प्लीज़ आप अपने एग्जाम के जो भी क्वेश्चंस आपको याद रहते हैं हमें इस मोबाइल नंबर पे, इस व्हाट्सएप पे ज़रूर सेंड कीजिएगा। कैसे भी आप सेंड कर सकते हैं, आप चाहें तो टेक्स्ट टाइप कर दीजिए या फिर आप किसी पेपर पे नोट करके आप उसका स्नैपशॉट लेके हमें भेज सकते हैं। तो बस इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं शाम को आठ बजे, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.